बीपीएसी परिक्षा से जुड़ी एक बड़ी अप्टेट सामने आ रहे है जिहां आपको बता दे कि बीपीएसी यानि की बिहार लोक सेवा आयोग ने प्रारंबिक परिक्षा में बड़ा बदलाव करने वाली है बता दे कि इस बाबत आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रशाद ने गुरुबार को ये घोशना की कि बिहार लोक सेवा आयोग अब अपने परिक्षा पैटर्ण में बदलाव करने वाली है ये बदलाव आगामी परिक्षा से लागू किया जाएगा यानि जन्वरी 2023 में होने वाली और सच्वी BPSC परिक्षा में चात्रों को बदले हुए पैटर्ण पर परिक्षा देना होगा बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रशाद ने कहा है कि अब BPSC प्रारंबिक परिक्षा के प्रश्न पत्र देर सो अंग की बजाए दो सो अंग के होंगे इसके साथ ही कटिन सवालों का सेट अलग से तयार किया जाएगा इसके साथ ही अब अभीरती तुका मार कर सफल नहीं हो सकेंगे परिक्षा में अभीरतियों को पूरी जानकारी होने पर ही बहतर अंक मिल सकेंगे अब BPSC की परिक्षाओं में निगिटिब मारकिंग होगी BPSC 68 सहीत सभी PT परिक्षाओं में ये नियम लागू होंगे BPSC की सभी वस्तुनिस्ट परिक्षाओं में 1500 प्रशन स्टार मार्किंग वाले होंगे वहीं अब 50 सवाल अन्य सवालों की अपेक्षा थोड़े कठिन होंगे इन प्रशनों का सही जवाब देने पर अभ्यर्थियों को दुगना अंक मिलेंगे गलत जवाब देने वाले अभ्यर्थियों के सही प्रशनों के जवाब से मिलने वाले अंक में भी कचोती की जाएगी हबरों की माने तो पीटी में 1.500 प्रशनों के ही अभ्यर्थियों को जवाब देने होंगे लेकिन ये परेक्षा 200 अंकों के लिए आयो जित होगी सिलिबस में भी किसी प्रकार के बदलाव नहीं किये गये हैं बस इन में 50 ऐसे प्रशनों होंगे जिसमें स्टा माक होगा इसके सही जवाब देने पर अभ्यर्थियों को दो अंक दिये जाएंगे गलत जवाब देने पर ये अंक काट लिये जाएंगे फिलहाल बीपीएसी के तरफ से ये अपडेट सामने आई है आपको बता दे कि ये जो भी बदलाव किये गये हैं वो जनवरी 2023 में होने वाली अर्शचवी बीपीएसी परिक्षा से मानने होंगे आपको बाएंगे झाल झाल